नमस्कार दोस्तों, मेरे नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, उत्तराखंड के अभ्यर्थियों के लिए जो भी नई भर्ती होती है, चाहे स्टेट गवर्नमेंट की भर्ती हो, सेंट्रल गवर्नमेंट की भर्ती हो या कोई अन्य भर्ती हो, हर तरह की जॉब अपडेट आपको हमारे चैनल पर सबसे तेज़ और सबसे पहले मिलती है। और उत्तराखंड का एकमात्र चैनल दोस्तों जो कि आपको उत्तराखंड के साथ साथ अन्य भर्तियों के बारे में भी जानकारी उपलब्ध कराता है। तो इसी में दोस्तों हम बात करने वाले हैं तीन सौ तेईस पदों पर एक नई भर्ती दोस्तों आने वाली है। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता देता हूं आर्मी भर्ती के बारे में, इसके बाद बात करेंगे इस भर्ती के बारे में। आर्मी के लिए दोस्तों मैं पहले एक दो बार वीडियो बना चुका हूं। अग्निवीर के लिए साढ़े सत्रह से लेकर तेईस साल के बीच में जो भी अभ्यर्थी हैं वो सभी आवेदन कर सकते हैं। आपके लिए दोस्तों ऑनलाइन आवेदन अभी भी खुले हैं, ऑनलाइन आवेदन अभी चल रहे हैं। कुमाऊं गढ़वाल के सभी युवा कर सकते हैं। गढ़वाल वालों के लिए भर्ती कोटद्वार में है, तो आप लोग तैयार रहिए, जी जान से दौड़िए, ज़्यादा समय आपके पास नहीं है। उन्नीस बीस अगस्त से आपकी भर्ती शुरू है। कुमाऊं वालों के लिए और जो अल्मोड़ा, अल्मोड़ा के अंतर्गत कौन कौन जनपद आएंगे? अल्मोड़ा, बागेश्वर, नैनीताल और उधम सिंह नगर, इन चार जनपदों की रानीखेत में भर्ती है बीस अगस्त से। कोटद्वार वालों की उन्नीस अगस्त से है, तो आप लोग भी तैयार रहिए। गढ़वाल के सभी सात जनपदों की भर्ती है, तो आप लोगों ने ऑनलाइन आवेदन नहीं किया है तो जल्दी से दोस्तों ऑनलाइन आवेदन कर लीजिए। कुमाऊं और गढ़वाल, पिथौरागढ़ और चंपावत को छोड़कर आप तीस जुलाई तक आवेदन कर सकते हैं। और दस जुलाई सॉरी दस अगस्त को दोस्तों आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे। दस अगस्त को आर्मी भर्ती के लिए आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे। और तीस जुलाई तक पिथौरागढ़ और चंपावत को छोड़कर आप सभी युवा, सभी जनपद के युवा पिथौरागढ़ और चंपावत को छोड़कर आप सभी युवा तीस जुलाई तक आवेदन कर लीजिएगा। ये तो रही दोस्तों आर्मी भर्ती की बात। अब बात कर लेते हैं पिथौरागढ़ और चंपावत वालों के लिए मैंने तीस जुलाई को छोड़ क्यों बोला, क्योंकि दोस्तों पिथौरागढ़ और चंपावत वालों के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम डेट है दोस्तों वो है, अंतिम डेट है वो है तीन अगस्त। तो पिथौरागढ़ और चंपावत वाले तीन अगस्त तक आवेदन कर सकते हैं और आपके दोस्तों एडमिट कार्ड आ जाएंगे दस बारह तक आपके भी एडमिट कार्ड आ जाएंगे और आपकी भर्ती है सितंबर में। तो जी जान से लगे रहिए, ये अच्छा मौका है। और दोस्तों इसमें मेरिट जो बनेगी आपकी आर्मी भर्ती में वो बनने वाली दोस्तों आपकी ऑल इंडिया मेरिट दोस्तों इसमें लगने वाली है। तो एसएससी जीडी की तरह दोस्तों आप, आपका ये आर्मी जीडी भी लगभग लगभग हो ही गया, तो फिर आप की ऐसा ही समझ सकते हैं, क्योंकि दोस्तों एसएससी जीडी में भी ऐसा होता है, अगर आर्मी में ऑल इंडिया मेरिट लगती है तो फिर क्योंकि कुमाऊं के लिए फिर गढ़वाल के लिए एक ही दोस्तों सभी मेरिट ऑल इंडिया मेरिट लगेगी, उसमें कुमाऊं के लिए अलग नहीं होगा, गढ़वाल के लिए अलग नहीं होगा। तो इसमें दोस्तों थोड़ा आपको ठीक ठाक मेहनत करनी पड़ेगी, फिजिकल के साथ साथ आपको रिटर्न में भी अच्छे नंबर लाने होंगे। अक्टूबर में आपका रिटर्न हो जाएगा और दिसंबर तो दोस्तों आपकी ज्वाइनिंग होने वाली है। सीधे सीधे दोस्तों बहुत जल्दी आपकी किस्मत बदल सकती है कुछ ही महीनों में, तो इसके लिए फॉर्म भर लीजिएगा, मैंने आपको बता दिया है। एसएससी जीडी के लिए जो अभ्यर्थी तैयारी कर रहे हैं, एसएससी जीडी वालों के लिए महिला पुरुष दोनों के लिए हैं, महिला पुरुष दोनों के लिए, और इस बार अच्छे पद है। इस बार दोस्तों लगभग पिछहत्तर हज़ार पद आने वाले हैं एसएससी जीडी में। और ये भी दोस्तों आपको फॉर्म देखने को मिलेंगे नवंबर में दोस्तों, अक्टूबर नवंबर दिसंबर में दोस्तों, अक्टूबर नवंबर में आपको एसएससी जीडी के लिए फॉर्म देखने को मिलेंगे। और फरवरी मार्च में दोस्तों आपकी इसके लिए परीक्षा होने वाली है। एसएससी जीडी वालों पिछहत्तर हज़ार भर्तियाँ हैं इसमें।
तो अच्छा मौका है। इससे पहले जो पच्चीस हज़ार भर्ती हुई थी, पच्चीस हज़ार पदों पर वो भर्ती अभी चल रही है। तो पच्चीस हज़ार में दोस्तों थोड़ा कम था, लेकिन उत्तराखंड से भी बहुत से अभ्यर्थी उसमें निकले थे, इस बार ज़्यादा हैं, तो आपको S S C G D के लिए जो तैयारी करते हैं उनके लिए अच्छा मौका है। अब बात कर लेते हैं इसके बारे में। बाकी जो उत्तराखंड में है कनिष्ठ सहायक की भर्ती आने वाली है, उसके लिए दोस्तों अलग से वीडियो बनाऊंगा। कनिष्ठ सहायक और भी जो स्टेनो और भी जो पद आने वाले हैं उनके लिए दोस्तों अलग से वीडियो आपको बहुत जल्दी देखने को मिलेगा। कुछ टेक्निकल के भी पद हैं, लगभग छः साढ़े छः पद हैं, वो मैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो बनाऊंगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं जो तीन सौ तेईस पद आने वाले हैं इनके बारे में। दोस्तों ये पद आने वाले हैं बी एस एफ में। बी एस एफ में दोस्तों आपने देख लिया होगा, बी एस एफ में दोस्तों हेड कांस्टेबल के पद आने वाले हैं। ये दोस्तों हेड कांस्टेबल की जो भर्ती होती है B S F, I T B P, C I S F, C R P F, हर जगह दोस्तों ये भर्ती होती है, हर जगह ये खुलती है। ज़बरदस्त दोस्तों ये जॉब है। इसमें दोस्तों आपको कोई बाहर ड्यूटी नहीं देनी, ऑफिस में दोस्तों आपको रहना होता है। ज़बरदस्त है, सुकून की नौकरी है अगर आप इसमें सिलेक्शन ले लेते हैं। अभी दोस्तों सी I S F के लिए भी मैंने आपको बताया था कि उत्तराखंड में भी, उत्तराखंड वालों का भी सी एस एफ के लिए दोबारा फिजिकल होगा करके हरिद्वार और देहरादून में हुआ भी है उसका फिजिकल, तो वो भी दोस्तों फिजिकल अभी चल रहा है, कई कई जगह नहीं हुआ है और जगह भारत में भी, तो उसका भी पेपर होने वाला है। दोस्तों ये सी I S F की जो इसी जो हेड कांस्टेबल मिनिस्टर वाली जॉब है उसके लिए भी आपने भरा होगा। और बाकी बी एस एफ की दोस्तों मिनिस्टर वाली जॉब आने वाली है बहुत जल्दी, कुछ ही दिनों में नोटिफिकेशन इसका आपका देखने को, आपको देखने को मिल जाएगा। तो तीन सौ तेईस पद हैं, तीन सौ बारह पद तो ये हैं हेड कांस्टेबल के, एक सौ चौवन जनरल के लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए इकतालीस है, और ओबीसी के लिए दोस्तों सेंट्रल का आपको एस सी का, सेंट्रल का, एस टी का ये आपको बना लेना है। साथ ही अपने जो उत्तराखंड का है वो आपको बना के तैयार रखना है, बाकी वरना आपके साथ दिक्कत होगी। तो सेंट्रल का ओबीसी, एस सी, एस टी आप बना लीजिएगा, और उत्तराखंड का भी आपके पास होना चाहिए। तो इतने पद दोस्तों आपके होने वाले हैं तीन सौ बारह। और बाकी ए एस I के लिए स्टेनोग्राफर के दोस्तों ग्यारह पद आने, स्टेनो किया है तो और अच्छा है, स्टेनो अगर आपने सीखा है तो ये अच्छा थी, और ये ग्यारह पद ये भी आने वाले हैं। वो भी सिर्फ स्टेनो के एस टी में ही पद दोस्तों यहाँ पर दिखाए गए हैं, बाकी और के लिए नहीं है। आयु सीमा दोस्तों इसके लिए अठारह से लेकर ऊपर के अभ्यर्थी जो है आवेदन कर सकते हैं, अठारह से लेकर पच्चीस, और बाकी ये एस I में कितनी होगी वो देखने वाली बात होगी। बाकी S C S T O B C के लिए छूट रहेगी। वेतनमान दोस्तों ये दिया हुआ है, चार लेवल दोस्तों वेतनमान यहाँ पर दिया हुआ है। लगभग शुरुआत में ठीक ठाक आपकी सैलरी बनेगी छत्तीस चालीस हज़ार के बीच में आपकी हेड कांस्टेबल बनेगी। बाकी इसमें भी लगभग पैंतालीस छियालीस हज़ार के आसपास इसमें भी सैलरी बनेगी ए एस I वाले में। तो बहुत जल्द दोस्तों इसके फॉर्म आने वाले हैं, वो आपको हमारे चैनल पर जानकारी मिल जाएगी। बी एस एफ में दोस्तों भर्ती आने वाली है, आप लोग तैयारी करते रहिए। बाकी और भी फॉर्म है, तो मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। अगर आपके कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you friend, thank you so much.